Hello friends, welcome to our channel MNP knowledge school. तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि 1 अप्रैल से अगर आप UPI के माध्यम से दो हज़ार रुपये से ज़्यादा का ट्रांसफ़र करेंगे तो उस पर आपको क्या वाकई में एक्स्ट्रा कुछ पैसा देना पड़ेगा। इस वीडियो को पूरा देखिएगा, ठीक से समझिएगा, सबको जानने की आवश्यकता है। काफ़ी कन्फ्यूज़न है लोगों में, लेकिन ये वीडियो देखने के बाद आपको सारे कन्फ्यूज़न दूर हो जाएंगे। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो। आइए बिना समय गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक, सब्सक्राइब जरूर कर ले और नोटिफिकेशन के बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे जब भी इस चैनल पे नया वीडियो आए उसकी जानकारी आप सभी को सबसे पहले मिल जाए। UPI क्या होता है? UPI होता है यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। हमारा आपका चहेता मोबाइल में मौजूद वॉलेट या Paytm app, Google Pay app, Amazon Pay app, जिसके माध्यम से हम कोई भी अमाउंट दुकानदार को तुरंत ट्रांसफ़र कर देते हैं। जेब में पर्स नहीं है, कैश नहीं है, तो भी आराम से हमारी ख़रीदारी दिन भर में हो जा रही है और हम और आप सब इसको काफ़ी पसंद भी करते हैं। असल में UPI जो सिस्टम है वो रियल टाइम फंड ट्रांसफ़र करता है और इस एप्लीकेशन की मदद से कई बैंक अकाउंट एक साथ लिंक भी आप कर सकते हैं उस एप्लीकेशन से। किसी को अगर आपको पैसा भेजना है, उसका आपको मोबाइल नंबर पता है तो भी आप भेज सकते हैं, अकाउंट नंबर पता है तो भी भेज सकते हैं, यही नहीं UPI आईडी पता है तो भी आप भेज सकते हैं। आईएमपीएस मॉडल है, यानी instant money payment transfer system है, यानी कि तुरंत पैसा पहुंच जाता है सामने वाले के खाते में। 24 घंटे आप कभी भी यूज़ कर सकते हैं। ऑनलाइन शॉपिंग में, नॉर्मल शॉपिंग में, हर जगह, सब्जी वाले, चाट वाले, ठेले वाले, सबके पास आज के टाइम पे ये व्यवस्था है और जो हमारे आपके सभी के लिए काफ़ी सहूलियत वाली है। लेकिन एक खबर आई कि दो हज़ार रुपये से ऊपर के पेमेंट करने पर 1 अप्रैल से आपको चार्ज देना होगा। ये खबर मिसलीडिंग है, गलत है। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, कई ट्विटर हैंडल्स ने बताया है कि ये खबर जो है मिसलीडिंग है, फेक है, गलत है। पूरी खबर क्या है, ये दावा भ्रामक है, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो पूरी खबर यहाँ पे NPCI National Payment Corporation of India ने क्लियर किया है। इसमें साफ-साफ लिखा है कि 99.9% जो भी हम UPI transaction इंडिया में करते हैं वो हम लोग बैंक टू बैंक ट्रांजैक्शन करते हैं UPI के थ्रू। तो bank to bank transaction free है। 1 अप्रैल के बाद भले ही आप दो हज़ार रुपये से ज़्यादा भी ट्रांसफ़र करेंगे तो भी कस्टमर के ऊपर कोई चार्ज नहीं लगेगा। यहाँ पे साफ-साफ कह दिया गया है कि बैंक टू बैंक जो है, यानी bank account to bank account जो भी ट्रांजैक्शन है, ग्राहकों के लिए भी और मर्चेंट के लिए भी वो फ्री रहेगा।
लोगों को समझने में थोड़ी दिक्कत हुई है और कई लोगों को समझाने में भी दिक्कत हुई है। तो पैसा लगना किसको है ये सीधे समझते हैं। देखिए, किसी व्यक्ति ने अपने पेटीएम वॉलेट में मान लीजिए पाँच हज़ार रुपये पहले ही लोड कर लिया, वॉलेट में पैसा डाल लिया, ठीक है, तो अपनी डेबिट कार्ड या किसी भी कार्ड की मदद से, ठीक है, तो पेटीएम वॉलेट में डाला, तो पेटीएम को अब क्या करना होगा कि जिस बैंक अकाउंट से पैसा पेटीएम वॉलेट में डाला गया है, तो पेटीएम को उस, उसको उस बैंक अकाउंट को, उस बैंक को कुछ पैसा फीस के रूप में देना होगा। पूरा मैटर यही है, यानी आपको नहीं देना होगा। पेटीएम में डाला है ना पैसा आपने, तो पेटीएम आपके बैंक को देगी कुछ चार्ज, वो 0.5% भी हो सकता है, 0.7% भी हो सकता है, वो 1.1% की मैक्सिमम लिमिट तय की गई है। यानी कि ना आपको देना है ना किसी और को देना है, देना किसको है? आपके वॉलेट को देना है, आपके बैंक को, जिसकी मदद से, UPI की मदद से जो पैसा आपके वॉलेट में लोड हुआ है। सिर्फ यही सारा खेल है। और आपको जान के हैरानी भी होगी, खुशी भी होगी कि इंडिया में 0.1% से भी कम ट्रांजैक्शन वॉलेट से होते हैं। ठीक है, यहाँ पे क्लियर कट समझ लीजिए कि UPI इंटरचेंज जो फीस की हल्ला हुई है वो न मर्चेंट पे लगेगा ना कस्टमर पे लगेगा, वो सभी के लिए फ्री रहेगा। दूसरा, 1.1% जो फीस की बात हो रही है वो जैसा आपको बताया गया है कि जो कार्ड से या वॉलेट में जो पैसा आप पहले से अपलोड कर लेते हैं वो आपका वॉलेट वाला देगा आपके बैंक को, आप नहीं देंगे। जो भी देना होगा, जो भी आगे डिसाइड वो लोग करेंगे। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, हम और आप जो बैंक अकाउंट से बैंक अकाउंट ट्रांजैक्शन करते हैं, यानी कि UPI की जो पेमेंट हम करते हैं, हमारे बैंक से कट के सामने वाले के बैंक अकाउंट में पहुंच जाता है, जो हम स्कैन करते हैं स्कैनर से, वो ट्रांजैक्शन 2000 से कम का हो, 2000 से ज़्यादा का हो, आगे भी फ्री रहेगा। तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा उसको लाइक करिए, लोगों को शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। नमस्कार।